अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी Bengali Style Tomato Chutney की रेसिपी। तो कैसे बनता है आइए देख लेते हैं। तो इधर मैंने पैन लिया है, अब इसमें हम oil डालेंगे। oil जो है वो हल्का सा गर्म हो चुका है। इधर मैंने बारीक चॉप किया हुआ लहसुन लिया है, अब इसको डालेंगे। साथ ही साथ दो पीस सूखी लाल मिर्च डालेंगे। तो इधर मैंने वन टेबल स्पून पाँच फोड़न लिया है, अब इसको डालेंगे। इसी से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। अब ये सारी चीज़ों को खुशबू आने तक भून लेंगे। अगर रेसिपी आपको अच्छी लगेगी तो लाइक, शेयर और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तब ये अच्छी तरह से भुना चुका है। इधर मैंने सात पीस टमाटर लिया है। टमाटर को अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। टमाटर जो है वो लाल देख कर लें। अब टमाटर को हम डालेंगे। अब इसको एक से दो बार अच्छी तरह से चला लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि टमाटर जो है वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाए और इसका स्किन निकालने में आसानी हो। अब इसको कवर करके पाँच से सात मिनट के लिए कुक होने देंगे मीडियम फ्लेम पे। बीच बीच में इसको खोल के चलाते रहेंगे। फिर से इसको कवर करके कुक करेंगे। टमाटर जो है वो अच्छी तरह से गल चुका है। अब इसका पानी हम सुखा लेंगे। अब फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और थोड़ी देर के लिए इसको ठंडा होने देंगे। तो ये देखिए टमाटर जो है वो अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है और बहुत ही आसानी से स्किन इसका निकल जाएगा। आप चाहे तो टमाटर को छोटा-छोटा काट के भी गला सकते हैं। तो मैंने टमाटर के सारी स्किन को हटा दिया है। अब इसको हम अच्छी तरह से चूर लेंगे। तो इसको मैंने अच्छी तरह से चूर लिया है। अब इसमें हम वन टेबल स्पून भुना हुआ ज़ीरा डालेंगे, हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, taste according salt डालेंगे। तो इधर मैंने डेढ़ सौ ग्राम शुगर लिया है। शुगर आप अपने हिसाब से डालें, कम भी डाल सकते हैं या ज़्यादा भी। तो इधर मैंने आठ से दस पीस काजू लिया था जिसको हाफ कट कर लिया है। अब इसको डालेंगे। आप चाहे तो किशमिश भी इसमें ऐड कर सकते हैं। बस अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब इसको कवर करके तीन से चार मिनट के लिए और कुक करेंगे। अब खोल के हम चेक कर लेंगे। तो ये अब रेडी हो चुका है। अब इसको हम बोल में निकाल लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी खट्टी मीठी Bengali Style Tomato की चटनी बनकर के तैयार है। बहुत टेस्टी बनता है, तो एक बार ट्राई आप लोग ज़रूर कीजिएगा।